सोचने से कहाँ मिलते हैं तमन्नाओं के शहर, चलना भी ज़रूरी है मंजिल पाने के लिए। तो हे दोस्तों, आज हमारे साथ हैं मिस्टर Arham, और Arham के आ रहे हैं 650 मार्क्स, और वो भी बड़ी बात है पहले अटेम्प्ट में। लोगों का ये मानना है कि पहले अटेम्प्ट में सिलेक्शन नहीं होता, और हम इस कड़ी को आगे बढ़ाते जाएंगे कि पहले अटेम्प्ट में सिलेक्शन का क्या राज है और ज़्यादा अटेम्प्ट के सिलेक्शन के रीज़न क्या है या फिर राज क्या है। तो मोहम्मद Arham,
जी।
ये बताओ यार कि तुमने अपनी जर्नी कहाँ से शुरू की और तुम्हें ऐसा क्यों लगा कि तुम्हें डॉक्टर ही बनना चाहिए?
मैंने अपनी NEET की जर्नी तो मेनली इलेवेंथ क्लास से स्टार्ट करी थी और डॉक्टर बनने के बाद जो है वो मेरे पापा का ड्रीम था, जो कि फाइनेंशियल कंडीशन की वजह से फुलफ़िल नहीं हो पाया था। तो अब ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि मैं उसे फुलफ़िल करूँ, इसलिए मैं इस फील्ड में आया था।
हम्म? अरे बहुत बहुत। तो तुम्हें फील कैसा हो रहा है
अब तो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है क्योंकि अब फाइनली सिलेक्शन हो चुका है, तो बहुत अच्छा लग रहा है।
और घर वालों की क्या उम्मीदें, उन्हें क्या कैसा लग रहा है?
घर वालों से घर वालों की तो बहुत ज़्यादा हमसे उम्मीदें थी कि हाँ ये मतलब पढ़ने में ठीक ठाक था तो ये कर ले जाएगा, और हम उनकी उम्मीदों पे खरे उतरे तो उनको भी बहुत ज़्यादा खुशी है।
तो यार एक्चुअली मेरा ये मानना है कि देखो यार, पढ़ने के लिए तो सब बोलते हैं, और जैसे कि मेरे सिलेक्शन में तो काफ़ी वक्त लगा और तुम्हारा सिलेक्शन तो पहले अटेम्प्ट में ही हो गया।
हम्म, जी। हम्म।
और तो मैंने सुना है कि तुम्हारा 12th के साथ ही कुछ मार्क्स आ गया था, कितने मार्क्स थे 12th के साथ?
मेरे 12th के साथ 575 मार्क्स थे।
तो इससे तो यार लग रहा है कि Arham ने अलेवेंथ और 12th में ही पूरी जी जान लगा के पढ़ाई कर दी थी। लेकिन Arham, मुझे ऐसा लगता है कि कट ऑफ 596, 597 रही होगी।
597 से मेरे एक फ्रेंड को मिल चुका था, हाँ, एम्स मदुराई।
अच्छा अच्छा अच्छा, वाह। तो Arham, बात यह है यार कि कहीं ना कहीं ऐसी तो बात नहीं थी कि तुम 2-3 क्वेश्चन और नहीं कर सकते थे।
हम्म, कर तो सकते थे पर किस्मत में नहीं था, या किस्मत में और भी अच्छा था।
तो मैं ये जानना चाहूँगा कि तुम्हारी गलतियाँ क्या थी कि जो तुमने पहले अटेम्प्ट में नहीं कर पाए।
फर्स्ट अटैम्प्ट में मेरा जब ये पेंडेमिक का टाइम आया था उसमें काफ़ी ज़्यादा मेरे साथ प्रॉब्लम हुई थी। मेरे कोचिंग बंद हो चुके थे और ऑनलाइन कोचिंग के थ्रू हमको इतना ज़्यादा सहारा मिल नहीं पा रहा था, और जिसकी वजह से मतलब थोड़ी डिस्टर्बेंस हो रही थी। और उस टाइम पर इधर न्यू लाइट का थोड़ा हमको पता चला था और वो ज़्यादा साथ दे रहे थे। और जिस जिस कोचिंग से हम पहले पढ़ रहे थे उसमें कुछ ज़्यादा मेरे साथ साथ नहीं मिल पा रहा था, तो हमको डिस्टर्ब हो गए थे। हम किसको अब पकड़ के चलें, क्योंकि अभी तक हम जिसको फॉलो करते आए थे वो साथ कम दे रहे थे, और जिसको हम बिल्कुल नहीं जानते थे जैसे NEW LIGHT INSTITUTE, वो अपने बच्चों का साथ ज़्यादा दे रहे थे, इसलिए हम थोड़ा इसमें डिस्टर्ब हो गए थे। और बाकी हम खुद से ही एन सी ई आर टी पढ़ा करते थे, जो कुछ आया था फर्स्ट
तो Arham, जैसे कि इस समय तुम्हारा सिलेक्शन बहुत ही अच्छी बात है, पहले attempt में 650 नंबर। और Arham, मेरा कहना ये है कि बच्चे जो परेशान हो रहे हैं कि भैया कौन सी किताब लगाएं, भैया ये किताब लगाएं, भैया वो किताब लगाएं, तो तुम्हारा इस बारे में क्या कहना है?
मेरा ये कहना है कि अगर आप किसी कोचिंग से जुड़े हुए हैं तो उनके मॉड्यूल लगाएं, क्योंकि वो कंप्लीट होते हैं, वो उनके हिसाब से बने हुए होते हैं और वो आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होंगे।
अच्छा Arham, और मान लो जैसे मेरा मानना है यार कि अगर कोई लड़का किसी कोचिंग से जुड़ा ही नहीं है तो मुझे तो ऐसा लगता है यार वो जो भी स्टडी मटेरियल फॉलो करे वो वही चीज़ बार बार लगाए।
हम्म, हम्म। हाँ, मल्टीपल टाइम्स होना बहुत ज़्यादा बेटर है, इंस्टेड कि आप बहुत ज़्यादा चीज़ों को एक एक बार ट्राई करें जो कि आप पूरी तरीके से कर भी ना पाएँ। एक ही चीज़ को मल्टीपल टाइम करेंगे तो उसमें ज़्यादा परफेक्शन आती है।
तो Arham, तुमने सेकेंड attempt में ऐसा क्या इम्प्रूवमेंट कर दिया जो कि तुम सीधा 650 पहुंच गए?
अ, इसमें तो बस जो हमने पहले attempt में गलतियाँ करी थी, जैसे हम मल्टीपल मतलब इस तरफ भी कुछ कर रहे थे कि इधर से कुछ मिल जाए, इधर से कुछ मिल जाए, इसको हमने ब्लॉक किया। अ, बस एक हमने स्ट्रीम को फॉलो किया और फाइनली मुझे मिल गया।
अच्छा अच्छा। तो Arham, अभी तक तो ये एकेडमिक बातें हो गई यार कि कैसे पढ़ना है क्या पढ़ना है।
जी।
मैं तुमसे कुछ ये जानना चाहूँगा क्योंकि देखिए देखो सब लोग बता देते हैं क्या पढ़ना है, लोग ये नहीं बताते कि कैसे पढ़ना है।
हम्म,
दूसरी बात, लोग ये तो बताते हैं कि क्या करना है, लेकिन लोग ये नहीं बताते कि क्या नहीं करना है।
नहीं करना।
तो जैसे जैसे वक्त गुजरता जाता है इस फील्ड में वैसे वैसे एक्सपीरियंस तो बढ़ता जाता है ना, ठीक है।
जी।
तो मतलब मेरे बहुत सारे दोस्त हैं जिनका कि सिक्स attempt सेवन्थ attempt में सिलेक्शन हुआ, इवन मेरा भी फिफ्थ attempt में सिलेक्शन हुआ और मेरी स्टोरी तो आएगी ही आएगी।
हम्म।
तो फिलहाल Arham, तुम क्या बताना चाहोगे कि क्या नहीं करना चाहिए?
सबसे पहले तो जो मेरी गलती थी कि मल्टीपल चैनल्स को अगर आप फॉलो कर रहे हैं, जैसे ऑनलाइन कोचिंग में जैसा हो जाता है, या कहीं अ, से कुछ पढ़ लिया, कहीं दूसरे से उसी टॉपिक को कहीं और से भी पढ़ रहे हैं, तो ऐसा करना बंद कर दीजिए। किसी एक स्ट्रीम को पहले प्रॉपर्ली फॉलो करें और अपनी कंसिस्टेंसी मेंटेन करें कि कम से कम रोज़ के रोज़ टेन से टेन से ट्वेल्व आवर्स आपकी डेली की स्टडी होनी चाहिए और आप तीनों सब्जेक्ट को टच करें और बहुत सारे मतलब जितने हो सकें उतने ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करें, रेगुलरली टेस्ट दें। प्रोसेस तो यही होता है सक्सेस का।
Arham, अभी तुमने ये बोला कि फर्स्ट पहली बार जब कोविड का attempt आया तो तुम्हारा किसी ने साथ नहीं दिया, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि देखो पेरेंट्स तो साथ देते ही देते हैं, लेकिन जैसा कि हमें पता है कि तुम्हारे पेरेंट्स इस प्रोफेशन से नहीं हैं, तो अब ऐसे में दिक्कत होती है और तुम्हें अगली बार अच्छी कोचिंग का साथ मिल गया, लेकिन जो बच्चे जिन्हें साथ नहीं मिल पा रहा है, क्या तुम्हें ऐसा नहीं लगना चाहिए, लगता है कि उन्हें गाइड करना चाहिए?
हम्म। हम्म। हाँ, उन्हें गाइड करना ज़रूरी है क्योंकि अगर वो मान लेते हैं कि वो कोई कोचिंग अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं, तो आज तो यूट्यूब चैनल के थ्रू कितने सारे ऐसे ही फ्री प्लेटफॉर्म्स हैं जो आपको पढ़ा देंगे, अच्छी से अच्छी एजुकेशन दे देंगे।
तो Arham, वो सब तो ठीक है, क्योंकि देखो एजुकेशनली मटेरियल जो है वो तो सबके पास अवेलेबल है, वो सब ये बताएंगे कि क्या करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
मैं ये जानना चाहता हूँ कि स्टूडेंट्स को क्या नहीं करना चाहिए, इसके लिए तुम क्या इनिशिएटिव ले। तो Arham, क्या तुमने कुछ ऐसा इनिशिएटिव लिया जिससे कि क्या नाम है कि तुम्हें जो गलतियाँ की वो आगे बच्चे ना कर पाए, इसके लिए तुमको तुमने कुछ इनिशिएटिव लिया?
हाँ, मैंने भी अपना एक यूट्यूब चैनल खोला है जिससे थ्रू मैं लोगों को गाइड करने की कोशिश करूँगा कि जो मैंने गलतियाँ करी वो बा, बाकी लोग ना करें और क्या प्रॉपर स्ट्रैटेजी होनी चाहिए जिसने मुझे 650 मार्क्स अचीव करवाए इन my second attempt. तो इसके लिए मैंने अपना एक यूट्यूब चैनल खोला है, उसका नेम अचीवर Arham है।
तो Arham भैया का चैनल जो है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा यार। आ, मैं तो physics पढ़ा ही रहा हूँ और आर Arham को भी मैंने कुछ सवाल तो बताए ही हैं, क्योंकि देखो साथ पढ़ते थे तो चीज़ें जो अटेम्प्ट मतलब कि स्ट्रेटजीज होती हैं, स्पेशली जो स्टूडेंट्स मेरे से पढ़ चुके हैं उन्हें लगता है कि मेरी स्ट्रेटजी बहुत अच्छी है, physics स्पेशली physics के ट्रिक्स वगैरह। तो Arham, तुम ऐसा क्या डिसाइड करोगे, तुम ऐसा क्या नया करोगे?
हम बेसिकली अभी तो हमने कुछ ज़्यादा सोचा नहीं है उस चैनल के बारे में, लेकिन हाँ ये है कि हम स्ट्रैटेजी डालेंगे और किन किन टॉपिक्स को किस तरीके से पढ़ना है, या जैसे N C E R T physics की स्पेशली बात करें तो वो N C E R T line by line read करने से इतनी ज़्यादा वो प्रोडक्टिव नहीं होती, तो उसको शॉर्ट में किस तरीके से रीड करना चाहिए, ये सारे तरीके हम डालेंगे। और chemistry में भी इसी तरीके से।
लेकिन Arham यार, लोगों का ये कहना है, कुछ अच्छे बच्चों का भी ये कहना है कि physics की एनसीईआरटी ज़रूरी ही नहीं है।
नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हाँ, अगर आप मतलब मेरे चैनल को विजिट करते हैं तो मेरा पहला वीडियो इस पे है कि simple way to read physics NCERT और वो क्यों इंपॉर्टेंट है। मैंने पूरे सब मतलब जो मार्किंग्स होती हैं, मतलब जो एडिट करके लगाए जाते हैं क्वेश्चंस, और वो किस क्वेश्चन, जो क्वेश्चन है और वो एनसीईआरटी के किस पेज से आया है, मैंने वो सब दिखाया हुआ है।
तो Arham, मैंने भी तुम्हारा वीडियो देखा यार, तुमने तो बहुत अच्छा ही दिखाया है कि एनसीईआरटी का कौन सा मतलब physics का कौन सा क्वेश्चन एनसीईआरटी किस पेज नंबर से आया है। तो देखो फ्रेशर का सिलेक्शन होता है उसका तुम एक अलग लेवल का एग्जाम्पल हो, ठीक है ना।
हम्म।
तो वो जो बच्चे जो डीमोटिवेट हो जाते हैं, जिनके नंबर नहीं बढ़ रहे हैं, तुम उनके लिए क्या कहना चाहोगे और वो क्या करें कि उनका नंबर बढ़े, ये बताओ।
मैं सबसे पहले तो ये कहना चाहूँगा कि डिप्रेस होने से कोई काम नहीं होगा, टाइम और वेस्ट हो जाएगा। तो इसको आप फेलियर के फॉर्म में ना लें, उसको एज एन अपॉर्चुनिटी लें कि आपको एक और मौका मिला है आप खुद को ज़्यादा इंप्रूव करने का, अपनी मिस्टेक्स को सुधारने का, और फाइनली आपको मिल जाएगा अगर आप सही प्रोसेस को फॉलो करते हैं तो।
और हाँ, कि जैसे तुमने बोला कि करना है तो करना है, तो जिनके नंबर घट घट रहे हैं, बढ़ रहे हैं, उनके लिए मैं ये कहना चाहूँगा यार कि जब आँखों में अरमान लिए, जब आँखों में अरमान लिए मंजिल को अपना मान लिया, जब आँखों में अरमान लिए मंजिल को अपना मान लिया, और मुश्किल क्या आसान क्या, जब ठान लिया तो ठान लिया। तो Arham, तुम्हें कुछ और कहना है यार?
मैं शायरी वायरी तो नहीं बोल पाऊँगा, लेकिन बस मेरा यही कहना है कि अगर आप डीमोटिवेट डीमोटिवेट फील कर रहे हैं तो उसको छो बिल्कुल छोड़ दीजिए। डीमोटिवेट मत फील करिए क्योंकि उसमें टाइम वेस्ट और हो जाएगा। बस आपका अगर नहीं हो पाया इस साल तो आप एक और ट्राई करिए, क्योंकि अ, मैंने भी ऐसा ही किया था। उसको एज एन अपॉर्चुनिटी आप लिए कि आपको एक और मौका दिया जा रहा है अपनी मिस मिस्टेक्स को सुधारने का, और सही प्रोसेस को फॉलो करें, कंसिस्टेंसी मेंटेन करें और आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगी।
और Arham TRIXPEDIA का नारा ही है, आए हैं तो लेकर जाएंगे, आज नहीं तो कल सही। तो बस यार आ, ऐसे कंटिन्यू रखो और भी ये वीडियो कंटिन्यू सीरीज़ में आते रहेंगे। Arham भैया को कांग्रेचुलेसन लिख देना इनके कमेंट, इनके चैनल पे जाके, मेरे पे तो लिखना ही लिखना है क्योंकि इन्हें तो पता चले कि इनकी वीडियो तुम्हें कैसे लगी। और दूसरी बात यार कि अब बात ये होती है ना कि Arham भैया ने वो बताया जो इन्होंने गलती की। अब हम एक बात होती है कि थॉमस एल्वा एडिसन से बोला गया कि आपने बल्ब बनाया कैसा लग रहा है, तो थॉमस एल्वा एडिसन ने ये कहा कि यार मुझे 9999 तरीके ऐसे पता हैं जिनसे बल्ब नहीं बन सकते हैं। तो गलतियां तुम्हें कौन बताएगा कि देखो जिनका सिलेक्शन पहले attempt में हो गया बहुत अच्छी बात है, वो बताएंगे पढ़ना कैसे है, लेकिन करना कैसे है, लेकिन क्या नहीं पढ़ना है और क्या नहीं करना है, ये वो लड़के ज़्यादा बेहतर बता पाएंगे जिन्होंने बहुत लंबी जर्नी तैयारी की है। और उसमें मैं स्पेशल आता हूँ और मेरे बहुत सारे दोस्त हैं जो स्पेशल आते हैं। तो जल्दी वीडियो आएगा दूसरे लोगों का जिन्होंने और भी ज़्यादा attempt लगाए हैं। और बस क्या यार, कंटिन्यू रखो, मेहनत को कंटिन्यू रखो और जो भी प्रॉब्लम है कमेंट सेक्शन में कमेंट करो। बाकी तो हम तुम्हारे साथ हैं NEET के एन से लेके MBBS के एम तक। तो बस यार thanks for watching और Arham best of luck.
Best of luck.
तो बस यार मेरे और Arham दोनों की तरफ से बेस्ट ऑफ लक, और उम्मीद है कि अगली बार जैसे Arham से मैं बातें कर रहा हूँ तुमसे बातें करूँ। तो बस यार लगे रहो इसी तरह, और thanks for watching. और TRIXPEDIA अपने उन दोस्तों को भी बताओ जो NEET की तैयारी कर रहे हैं। तो बस यार बाय बाय।